दोस्तों, चीन के hypersonic missile, cruise missile, ballistic missiles का काल बना रहा है America, जहां इन दिनों America लेजर वेपन पे काम कर रहा है, जो कि आसमान से आने वाले किसी भी तरह के संभावित खतरे को जहां आसमान में ही ध्वस्त कर सकता है। जहां किसी भी तरह का चाहे बैलिस्टिक मिसाइल्स हो, चाहे क्रूज मिसाइल हो, चाहे Hypersonic Missile हो, चाहे किसी भी प्रकार का ड्रोन हो, चाहे किसी भी तरह का फाइटर जेट्स हो, उन सभी को निशाना बनाकर उन्हें आसमान में ही ध्वस्त कर सकता है। इतना खतरनाक ये लेजर हथियार बना रहा है America. तो इन्हीं सारी चीजों को लेकर कुछ बड़ी रिपोर्ट सामने आई है, जिसको लेकर हम इस वीडियो में क्रिस्टल क्लियर करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं टुडे HINDUSTAN NEWS। तो आपको जानकारी के लिए बता दें कि इस तरह का वेपन पहले से ही America ने बना रखा है। जी हाँ, US के नेवी ने पहले ही डेवलप कर रखा है, जिसका नाम है एक्स एन वन लॉस। जी हाँ, एल ए डब्ल्यू एस। इस तरह का वेपन है जो कि इंफ्रारेड बीम का एक सॉलिड स्टेट लेजर के रूप में जी हाँ टारगेट करता है, जो कि किसी भी तरह के यूएवी ड्रोन्स को डिस्ट्रॉय कर सकता है, जिसकी टेस्टिंग साल 2014 में ही America ने कर ली थी। वैसे आपको जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल America के पास 30 किलोवाट का ही लेजर वेपन है, जिससे किसी भी तरह के ड्रोन्स और किसी भी तरह के अनएमेड एरियल वेपन्स को डिस्ट्रॉय कर सकता है। लेकिन इसी की क्षमता को 10 गुना ज़्यादा बढ़ा दिया गया है, जिससे किसी भी तरह के बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल और किसी भी तरह के फाइटर जेट्स को आसमान में ही डिस्ट्रॉय कर सकता है। वैसे तकरीबन 300 किलोवाट का जहां लेजर वेपन बनाने जा रहा है, जो कि US नेवी के द्वारा डेवलप किया जाएगा और इसको टैंक में सेट किया जाएगा, जो कि भूमिगत जहां किसी भी तरह से किसी भी एरिया से आसमान से आने वाले किसी भी दुश्मन के वेपन को डिस्ट्रॉय कर सकता है। वैसे इसकी जो टेक्नोलॉजी डेवलप की गई है वो जनरल एटॉमिक्स और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिस्टम और बोइंग ने मिलकर इस डिवाइस को डेवलप किया है। वैसे इसको शिपिंग कंटेनर के आकार का बनाया जाएगा, जो कि एक भारी ट्रक में लगाया जाएगा और इसे किसी भी भूमिगत एरिया में तैनात कर दिया जाएगा, जिससे आने वाले दुश्मन के किसी भी तरह के हथियार को आसमान में ही ध्वस्त कर दे। वैसे आपको बता दें कि इसकी परीक्षण साल 2022 में होने जा रही है। जी हाँ, ठीक अगले साल ही इसका परीक्षण किया जा रहा है और ये काफ़ी मेजर डेवलपमेंट होगी America के लिए चीन को काउंटर करने के लिए। वैसे आप ज़्यादातर कंडीशन में ये देखते होंगे कि जितने भी लेज़र हथियार बनाए जाते थे उसके जो बीम निकलते थे वहाँ पर फाइबर का इस्तेमाल किया जाता था। जी हाँ, इस इलाके में फाइबर का इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अब यहाँ पर कांच के स्लैब का इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे ये होगा कि कितना भी भीषण गर्मी के साथ जब भी ये अपना रेज इंफ्रारेड छोड़ेगा तो जो फाइबर था वो साथ ही साथ हीट तो टारगेट को कर ही देता था, लेकिन साथ साथ जो फाइबर का ये जो हिस्सा था, ये पोर्शन था, वो गल जाता था। लेकिन यहाँ पर जब से एक तरह से जब से ये कांच का स्लैब इस्तेमाल किया जाएगा, जिसे भीषण से भीषण गर्मी को भी बर्दाश्त कर पाएगा। जी हाँ, ये पूरे भीषण से भीषण गर्मी को भी बर्दाश्त कर पाएगा और अपने टारगेट को एक ही बार में कई बार ध्वस्त कर सकता है। इतना ताकतवर इसे बना दिया जाएगा। और ये पिछली जी हाँ 30 किलोवाट की क्षमता से भी ज़्यादा 300 किलोवाट की क्षमता का जी हाँ ये लेज़र हथियार बनाने जा रहा है America, जिसका परीक्षण साल 2022 में होने जा रहा है।
तो इसको लेकर एक बड़ी रिपोर्ट भी छपी है जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। वैसे दोस्तों, जिस तरह से चीन Hypersonic Missile बनाने की होड़ में लगा है और उसको काफ़ी लेवल पर डेवलप भी कर चुका है, उसकी काट के लिए अब America इस तरह के लेज़र हथियार भी बना रहा है जो उसके हथियार को आसमान में ही ध्वस्त कर देगा। वैसे दोस्तों, आपकी इस बारे में क्या ओपिनियंस है, नीचे कमेंट्स में अपने ओपिनियन जरूर दें। साथ ही दोस्तों, अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वहीं अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं अगली नई रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफ़ी खास।